स्टूडेंट्स, आप सबको अपने इस चैनल पे स्वागत है। CBSE class 10 और 12 वाले बच्चे और साथ ही सभी बोर्ड एग्जामिनेशन, चाहे स्टेट बोर्ड के एग्जामिनेशन वाले बच्चे हो या C I S C E board वाले बच्चे हो, सभी बच्चों के लिए एक बहुत ही दुखद बातें हैं कि क्या आपका बोर्ड एग्जामिनेशन होगा टाइम पर या नहीं होगा, क्या स्टेप उठेगी, वो हम डेटा को खंगाल कर इसको अपडेट जानने की कोशिश करेंगे कि सीबीएसई अब एग्जामिनेशन आपका ऑनलाइन कंडक्ट करेगी या ऑफलाइन, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सब वीडियो के साथ बने रहें। अभी आप जो खास करके अगर आप देखेंगे कि कोविड का सिचुएशन, अगर आप इंडिया में अगर हम बात करते हैं तो कोविड का सिचुएशन एक लाख इकतालीस हजार नौ सौ छियासी केसेस जो है वो इंडिया का अभी कोविड का केसेस पूरी तरह से हो गया। अगर 24 घंटे में अगर हम बात करें पिछले इसमें तो 21% का इंक्रीज हुआ। सबसे बड़ी बात यह है कि हर स्टेट में तो बढ़ता जा रहा था, अभी झारखंड जो फर्स्ट और सेकंड में बहुत अच्छी तरह से सेफ था, इस बार थर्ड वे में झारखंड भी नहीं बचा है। अगर झारखंड के अपडेट को मैं देखूं, तो मैं स्कूल की टॉपिक पे बात करूंगा कि आपके एग्जामिनेशन होंगे या नहीं, वो भी डेटा को खंगाल कर ही बात करूंगा और सही और बेहतर इंफॉर्मेशन भी प्रोवाइड मैं करूंगा। देखिए, अगर कोरोना के मामला में अगर कहें तो झारखंड के हाई कोर्ट ने भी सरकार को इस मामले में फटकार लगाई है और साफ-साफ कहा है कि इस तरह से कोविड का केसेस क्यों बढ़ता जा रहा है। अगर आप रांची की बात करेंगे, झारखंड की राजधानी है, वहां बात करेंगे तो 1543 व्यक्ति जो है कोविड के सिचुएशन से घिरत हो गया है। 24 घंटे के अंदर में अपडेट, अपडेट आई है। सबसे बड़ी बात है कि अगर यहाँ पर देखें पूरे झारखंड में 8 आदमी जो है वो कोरोना से स्वर्ग सिद्धार्थ गए हैं। ये सबसे बड़ी बात है कि इस इतना बड़ा सिचुएशन जब पूरे ऑल इंडिया में हो रहा है तो हमारे सीबीएसई इस विषय में अभी तक क्यों नहीं क्लियर कर पा रही है, क्यों नहीं इतना बड़ा बोर्ड इस विषय में बात कर रही है कि एग्जामिनेशन जो है वो ऑनलाइन कंडक्ट किया जाए। सेफ्टी बहुत ज़रूरी है। अगर हम बात करते हैं कि ये बात की अगर कि एग्जाम ही कैंसिल हो जाएगा तो ये मैं आपको स्पष्ट क्लियर बता दूं कि अभी तक का जो सीबीएसई का नोटिफिकेशन है उसमें साफ साफ कहा है कि कोविड अगर सिचुएशन बहुत ज़्यादा रहेगा तो ऑनलाइन एग्जाम लेंगे। सो स्टूडेंट्स, आप इस विषय में, इस भड़क में कभी मत रहिए कि आपके एग्जाम कैंसिल होंगे, ये एकदम क्लियर बात है, क्योंकि सीबीएसई ने कहा है कि आपका एग्जाम हम ऑनलाइन ही कंडक्ट करेंगे। तो आने वाले दिनों में ये अभी तक क्लियर नहीं कर पाई। आने वाले दिनों में अभी सीबीएसई इस बात को बहुत जल्द क्लियर करना चाहिए कि एग्जामिनेशन को हमें ऑनलाइन लेना है या ऑफलाइन लेना है। हमें जहां तक समझ में आता है कि एग्जामिनेशन जो है बच्चों को सुरक्षित को देखते हुए, जहां बड़े-बड़े भी अगर ये कहा जाए कि वैक्सीन हो जा रहा है, ले लिया है, बच्चे वैक्सीन ले लिए हैं, तो मैं ये सवाल करता हूँ कि क्या ऐसे कोई बच्चे नहीं हैं या कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं था जिसको वैक्सीन लगने के बाद दोबारा कोविड हो गया और वो स्वर्ग चला गया हो, ऐसा तो हुआ ही है ना। तो इसलिए सब सरकार को इस विषय में भी हस्तक्षेप करना चाहिए और बच्चों को जो अभी असंतोष का माहौल जो बना हुआ है उस माहौल को भी शांत करना चाहिए और ये क्लियर कर देना चाहिए कि ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट किया जाए। सो गाइज आप जरूर कमेंट्स करेंगे और कमेंट्स में उम्मीद करते हैं कि आप सब जो है अपनी राय जरूर देंगे। जितना आप राय देंगे उतना बेहतर है। मैं भी ट्वीट हमेशा कर रहा हूं कि कोविड का केस को देखते हुए सीबीएसई को ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करनी चाहिए। सो गाइज वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा।